Hello student, myself उशेभी मानी, I will teach you science subject, science subject में हम chapter नमर पढ़ेंगे 4 जिसका नाम है metals and non-metals तो students, metals क्या होते हैं, non-metals क्या होते हैं, क्या आपको पता है कि metals क्या होते हैं और non-metals क्या होते हैं, नहीं पता तो अब हम पढ़ेंगे metals क्या होते हैं और non-metals क्या होते हैं, तो students, जो metals होते हैं, आपको पता है हमारी daily life में कुछ चीजें metals की होती हैं, मैटल की चूरियां होती है, या metal के utensils होते हैं, तो यह सब क्या होते हैं? metals होते हैं और non metals हम इस chapter में पढ़ेंगे तो हम अब chapter पढ़ना start करते हैं there are more than 100 elements no has for far आपने यहाँ पर हमने 100 elements से ज़्यादा भी बहुत सार चीज़े पढ़ी elements क्या होते हैं बहुत सारी वस्तों के बादे में हम लोगों ने पढ़ा है the earliest non metals known to man are carbon and silver जो हमारे non metals थे वो हमारे किसके रूप में थे gases के रूप में होते हैं जिसके carbon और sulfur some of these elements behave in different form with that of different elements जब कुछ elements किसी और element से मिलते हैं तो वो कुछ और बनाते हैं जैसे कि अगर hydrogen मिला किसे water से sorry oxygen मिला water से तो हमको क्या मिलेगा hydrogen मिलेगा तो यह इसमें क्या हो रहा है एक element एक चीज दूसरी चीज से मिल रही है तो कोई और चीज produce हो रही है the elements can be classified according to the behavior अब जो चीजे रहती है वो उनका जो अलग-अलग behavior अलग-अलग उनका नेचर होता है on the basis of these properties all elements are divided इंटो तू में उसके according जो हमारे दो elements से वो डिवाइड किये गए है first metals और second हमारे non-metals first क्या है हमारे metal और second हमारा क्या है non-metals but there are also certain elements which have some properties of metal and some of non-metals लेकिन कुछ ऐसे elements होते हैं जिनकी properties जिनकी चीजे किसे मिलती हैं matter से भी मिलती हैं और non-metals से भी मिलती हैं जिसको हम क्या बोलेंगे metalloids क्या बोलेंगे हम metalloids अब हम पढ़ेंगे ऐसी कौन-कौन सीजे होती हैं एंटी मोनी एरसेनिक और tellurium तो anti-money क्या होती है आपको पता है anti-money का मतलब क्या होता है तो अपन जो आखों में सुर्मा लगाते हैं उसको क्या बोलते हैं एंटी मोनी और tellurium का मतलब क्या होता है जो silver एक silver में से हमारा foil paper होता है ना silver का जिसमें हम लोग रोटियां अगरा है इसमें लपेट के रखते हैं तो उसको हम क्या बोलेंगे tellurium metals and non-metals are used for making tools अब जो metal से और जो non-metals है हम से बहुत साथ चीज़े बनाते हैं जैसे machine हुआ, automobile हुए, car हुए, buses हुए, house हुई, jewelry हुई और utensil utensil मतलब क्या होता है बरतन वो बजी जगाय से बनती है metal प्लस non-metal से तो on the basis of chemical reaction, metal are the elements which form the positive icon by losing electrons मतलब जो metals की हमेशा कह रहती है positive icons, positive का sign किसा रहता है इसा तो हमेशा metal का sign कह रहता है positive और वो मतलब किसी भी चीज़ की electrons को छोड़ता है, अब electrons क्या होते हैं, तो कुछ चीज़े होती है क्यों को science में याद रखने पड़ती है, जैसे कि हमारे मान लोग की जो कुछ electrons है, वो क्या करता है, लूस करता है, कुछ electrons उसके form में होते हैं, numbers के form में होते हैं, उसको lose करता है, और non-metals क्या करते हैं, ऐसे element जो काई की shape में होते हैं, negative shape में होते हैं, लेकिन, वो metal से gain करते हैं, लेते हैं, किसको लेते हैं, कुछ number के form में होते हैं, उसको लेते हैं, अब यहाँ पर आपको, कुछ physical properties जे रखी हैं, और कुछ हमको, कुछ हमको chemical properties जे रखी हैं, किसकी जे रखी हैं, metals और non-metals की, तो यह बता रहे हैं, physical properties में क्या के include होता हैं, फर्स्ट होता है, उनकी जो state रहती हैं, वो lusherous, lusherous मतलब shiny, shining वाल रहती हैं, कुछ ना कुछ colors रहता हैं, वो hardness रहती हैं, malleability रहती है, ductility है, thermal conductivity, electric conductivity और sonority, अब हम इसको एकी करके पढ़ेंगे, अब सबसे पहलाता है, physical state में हमारा metals, all metals are solid at room temperature, जो सारे metals होते हैं, वो कैसे की form में हते हैं, solid, solid कैसे होता है, solid होता है, ताफ के form में होते हैं, जीसे mercury हुआ, galileum हुआ, fransiss diaphragm हुआ, seshium हुआ और rabidium हुआ और only the metals, अब उसी तरह नॉन मेटल्स अर्मोस्ट नॉन मेटल्स और गेस के रूप में होते हैं लेकिन चर्फ एक ही इसा मेटल है ब्रोमाइन जो किसके फोम में होता है लिक्विट के फोम में होता है अब हम पढ़ेंगे LUSHERUS तो LUSHERUS क्या होते हैं MATALS LUSHERUS मतलब होता है SHINY तो जो कुछ METALS रहते हैं उनके उपर क्या करते हैं वो SHINY जीसा SURFACE बना ले ज़े हैं जिसकों क्या हो लेंगे LUSHERUS ठीक है और उसमें से क्या होती है light की reflection होती है जैसे की gold हुआ silver हुआ platinum हुआ आपने देखा है न जो gold है silver है platinum में ये अलगी चमकते हैं अलग चमकते हैं अब जिसे non-metals non-metals में ऐसा कुछ भी नहीं होता है वो किसके form में रहते हैं या तो powder के form में रहेंगे या तो फिर gases की form में रहेंगे इसमें कोई भी चीज shine नहीं होती है अब हम पढ़ेंगे color अब कुछ metal से color क्या होते हैं चेंज होते हैं जैसे की silver color होता है किसका silver के color होता है copper का color होता है किसका radish brown का और gold का कहता होता है golden देलो का और लेकिन non-metals में कुछ भी कुछ जीज तो colorless रहती और लेकिन कुछ चीज़े कह रहती है soft रहती जो चाकू से भी कर जाती है अब soft कौन से रहती है sodium और potassium जो है काफी हट तक soft रहती है जिसको हम कार सकते हैं किसे चाकू से अब हम पढ़ेंगे non metals तो non metals में क्या होते है सब के सब soft रहती है लेकिन किसको छोड़के सिर्फ diamond को छोड़के सब्सक्राइब निए अगर हम उसको तोड़ेंगे किसी की मालनो सिल्वर को हम किसी भी हमेट मतलब क्या होता है हतोड़ा अगर मतलब पतली शीटस में गवड़ेंगे आपने देखें जो फॉयल पेपर्स थाते हैं तो क्या होते हैं मेंमेड सिप्ट में इसकी क्या है एक्साम बसे लेकिन न नॉन में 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 फॉयल शीष बुर्ट नहीं होता है अब हम पढ़ेंगे डब तो डब्रेटि क्या होती है मेटें में वीटॉन लेकिन नॉन मेटल में ऐसा कुछ भी नहीं होता है अब हम पढ़ेंगे कंडेक्टिविटी तो जो मेटल से वो क्या है गुट कंडेक्टर ओफ हीट एंड लेक्टिसिटी उसमें से हीट जो है वो पास के लेकिन नॉन मेटल में वो पास नहीं हो सकती है इस सुन क्या बोलेंगे पूर कंडेक्टर ओफ इलक्रिसिटी अब हम पढ़ेंगे सोनोरिटी तो सोनरिटी क्यों होता है जो वें मेटल पायव स्ट्राइक के लिए पड्यूर्ट आपने कभी आपके घर एवा में उसमें आता है डिएक्सिन में तो वह अपने भी बजने लगाने होते हैं जब आपस में ठकुराएं तो हमारे हाँ दो बजने लग जाते लिक inanません जब आपस में ठकचरह के तो बिल्कुल भी नहीं लैं अब हमारी क्या थे सारी faculty ने ठीद गेल परफटिटिस मैल और नॉन मेटरल की है जो की किसे रेक्शन कर दी है ऑक्सिजन से जैन हमारी रेक्षण कर लेक्शन कर दी है और यास से तॉपिक है मारा का डिस्प्छमेंन ऑफ displacement reaction तो अब हम पढ़ेंगे reaction with oxygen तो अगर सारे metals को अगर हम oxygen से combine करें तो यह क्या produce करेगा एक अलगी oxygen प्रडूस करेगा लेकिन अलग-अलग condition में देखिए पहले sodium को हमने oxygen से convert किया तो हमारे पास क्या है sodium oxide एसे ही हमने magnesium को oxygen से convert किया तो हमारे पास क्या है magnesium oxide एसे हमने zinc और copper और iron को भी oxygen से react कराया तो हमारे पास क्या है zinc oxide frostic oxide और copper oxide अब क्या पढ़ेंगे हम non-metals अब non-metals को हम काई से करेंगे वो oxygen से करेंगे तो जो non-metals अगर हम oxygen से अगर हम करते हैं तो हमेशा किसके form में आता है acid के form में आएगा या तो फिर oxide के form में आएगा देखिए अगर मैं कैसी भी non-metals को oxygen से करूँ तो क्या आएगा एक non-metals एक oxide आएगा तो carbon को मैं ने oxygen से करेंगे तो carbon dioxide gas बन गई sulfur को मैं oxygen से करूँगी तो sulfur oxide बन गया carbon dioxide को water से करूँगी तो carbonic acid बन गई और sulfur को water से ओलूँगी, तो sulfuric acid बन गई, बन गई, तो ये हमारी क्या थी, कुछ reaction हमने oxide से किया, और कुछ reaction हमने acid से किया, ठीक है, तो अब हमारा आ रहा है, reaction with water, तो reaction with water से क्या करेंगे, अगर हम metal को water से react करेंगे, तो हमारे पास क्या आएंगे, सारे gases आएंगे, ठीक है, जो कोई भी metal को मैंने किया तो metal hydroxide आएगा और hydrogen gas आएगे, ठीक है, अब हम पढ़ेंगे sodium, sodium अगर react होता है किसे, cold water से, तो हमारे पस क्या आएगा, sodium hydroxide आएगा, along with the hydrogen gas साथ में क्या आएगी, hydrogen gas भी आएगी, देखे, sodium plus water is equal to sodium hydroxide plus hydrogen gas, लेकिन अगर हम non-metals क्या होती है, water से कभी इसका reaction नहीं होता है, अब हम पढ़ेंगे, corrosion of metals, तो corrosion of metals पढ़ेंगे, iron gas oxides to iron oxide, अगर हम iron को oxygen से मिलाएंगे, तो क्या आएगा, iron oxide है, जिसका हम क्या बोलते है, Fe2O3, जिसका नाम क्या होता है, reddish brown होता है, by the action of atmospheric oxygen, किसके अंदर करेंगे, oxygen के अंदर, अगर हम iron को oxygen से करेंगे, तो क्या हैगा, Fe2O3 आएगा, अगर यही अगर हम, if an iron object exposed into a air length time, then entire thing can be eaten away, the action of air, अगर हम इसको air से करेंगे, metal से, तो जब हम air से metal को करेंगे, तो उस process को क्या हम बोलेंगे, corrosion process बोलेंगी है, आपको equation दे रखिए, देखिए, 4E plus 3O2 plus 3H2 is equal to Fe2O3 plus 2Fe और OH3, अब हम क्या करेंगे, prevention of rusting, rusting मतलब क्या होता है, जंग लगना, कभी कभी क्या होता है, कि जंग लग जाता है, iron को, अगर iron के nail को अगर हम बारिश में लगाएंगे, तो उसको बारिश में लखेंगे, तो उसके अंदर, rusting आजाएगे, उसके अंदर क्या आजाएगा, जंग लगना स्टार्ट होईगी, तो हमको उसके अगर prevention करना है, तो हमको या करना पड़ेगा, जो iron nail को paint करके रखना पड़ेगा, ग्रीसिंग करने पड़ेगी, या तो हमको उसके पर उसका oil लगाना पड़ेगा, जब हम उसकी जो layers को अगर हम क्या बोलते हैं, बचा रहे हैं, या फिर हम उसको painting कर रहे हैं, या dressing लगाते हैं, तो हम क्या बोलेंगे, गैली नेशन, क्या बोलेंगे, गैली नेशन बोलेंगे, अब हम पढ़ेंगे reaction with acids, अगर हम metal को acid से react करेंगे, तो हमारे पास क्या आएगी, salt आएगा और gases कुछ ना कुछ आएगी, वेसे ही हमने जिनकों को sulfuric acid से किया, तो zinc sulfide plus hydrogen case आएगी, non metals क्या होते हैं, इससे react नहीं करते हैं, अब हम पढ़ेंगे reaction with basis, अगर हम reaction करें, क्या होगा, most metals do not react with basis, जो कुछ, बहुत सारे metals होते हैं, वो लोग क्या करते हैं, reaction नहीं, उनका क्या reaction नहीं होता है, basis में से उनका कोई reaction नहीं होता है, लेकिन कुछ जो metals होते हैं, वो react करते हैं, जैसे कि aluminium हुआ, zinc हुआ, इनका क्या base काफी strong देता है, ठीके, तो जब यह चीज़ reaction होती है तो हमको क्या मिलता है या तो hydrogen case मिलता है या तो sodium hydro oxide मिलता है ठीक है यू कोड प्रिफॉर्म दे अबाव अक्टिविटी उजिंग सिंपल पीस अफ जिनके sodium hydro solution with magnesium ribbon and to trace the hydrogen is evolved in the reaction अब क्या होगा non-metals non-metals का जो base रहता है वो काफी complex मतलब काफी tough रहता है उसको पेचाना बहुत ज्यादा मुश्किल होता है यह हम कब पढ़ेंगे higher class में पढ़ेंगे अब आएगा displacement तो displacement मतलब क्या होता है एक ही metal का दो बार reaction करना तो जब हम एक ही metal का दो बार reaction करते हैं तो उसको क्या वह लेंगे displacement मिलेंगे लेकिन जो displacement की reaction होती है वो सिर्फ हम उसको mind लेही सोच सकते हैं यह reality में करेंगे और अगर कुछ इसका गलत असर आ गया तो फिर हमारे लिए नुकसान दायक रहेगी लेकिन सारे metals जो रहते हैं वो पानी से react नहीं होते हैं और नहीं वो acid से react होते हैं लेकिन सारे metals जो रहते हैं